So hello guys, welcome back to our channel. Clear. तो हमने, मैंने आपको DPP नंबर 10 दी थी। DPP नंबर 10 जो किसके ऊपर बेस्ड थी, हमारी जो Redox reaction है, Redox reaction हमने की थी, जो बहुत ही ज़्यादा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, जितनी भी हमने टाइप्स ऑफ रिएक्शन की है, तो उसकी DPP नंबर, अ, 10 थी। तो उसके जो, अ, इस वीडियो के अंदर हम क्या करेंगे, उसका solution करेंगे, उसके जितने भी क्वेश्चंस हैं सभी क्वेश्चंस को क्या करेंगे, वन बाय वन सॉल्व करेंगे। क्लियर, ओके। तो जो हमारे इसके अंदर सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, फर्स्ट क्वेश्चन है कि in the reaction C U plus I two give C U I two, the substance undergoing reduction, किस सब्सटेंस का हमारा रिडक्शन हुआ है। ठीक है, देखो जो हमारा सी यू है plus I two gives C U I two. Clear. तो सबसे पहले क्या करो, सबसे पहले इसका ऑक्सीडेशन नंबर निकालो। सी यू का कितना होता है, सी यू का जीरो है, आई टू का कितना है, आई टू का भी जीरो है, आई टू का भी कितना है, जीरो है। सी यू का कितना है यहाँ पे, प्लस वन है, सी यू कितना प्लस, सॉरी सॉरी आयोडीन का माइनस वन होगा ना, सी यू को तो हम एक्स, एक्स करेंगे, minus one into two is equal to zero, X की वैल्यू क्या आ गई, minus two is equal to zero, X की वैल्यू क्या आ गई है, प्लस टू आ गई है। तो सी यू का है यहाँ पे प्लस टू, सी यू कितना चार्ज है प्लस टू, और आई, आई टू का कितना है माइनस वन है, सी यू का कितना है प्लस टू, और आई टू, आयोडीन का कितना है यहाँ पे, आयोडीन का माइनस वन है। ठीक है, अब देखो <clears throat> सी यू का चार्ज क्या हो गया, बढ़ गया, सी यू का चार्ज क्या हो गया, बढ़ गया, यहाँ पे बढ़ गया। ठीक है, अगर चार्ज सी यू का इंक्रीज होगा तो सी यू का क्या हुआ है, ऑक्सीडेशन हुआ है। और आई टू का जो चार्ज है हमारा, आई टू का चार्ज क्या होगा यहाँ पे, आई टू का चार्ज कम हो गया है, आई टू का चार्ज क्या हो गया, कम हो चुका है। तो अगर चार्ज कम हो गया तो आई टू का क्या हुआ यहाँ पे हमारा रिडक्शन हुआ है। क्लियर, तो आई टू का क्या हुआ, रिडक्शन हुआ है। तो आई टू का क्या हुआ, रिडक्शन। तो ऑप्शन क्या आएगा हमारा, ऑप्शन आएगा option number B. Clear, okay. Next question हमारा question number second, in the reaction S O two plus H two S, हमें बताना है कि कौन सा इसके अंदर रिड्यूसिंग एजेंट है। तो रिएक्शन को लिख लेते हैं, S O two plus H two S gives H two O plus S. तो इनमें से हमें बताना है कि कौन सा हमारा रिड्यूसिंग एजेंट है। क्लियर, ओके। देखो सबसे पहले ऑक्सीडेशन नंबर निकालते हैं सल्फर का, यहाँ पे सल्फर का निकालते हैं, ठीक है, और यहाँ पे भी सल्फर है। यहाँ पे सल्फर का तो कितना होगा, जीरो होगा, यहाँ पे सल्फर का कितना होगा, जीरो होगा, क्योंकि हाइड्रोजन का और ऑक्सीजन का तो चेंज नहीं होगा, चेंज किसका होगा, सल्फर का होगा। So x minus two into two is equal to zero, X की वैल्यू क्या आ गई है, प्लस फोर आ गई है। तो यहाँ पे सल्फर का कितना है, प्लस फोर है। इसको एक्स मानेंगे, हाइड्रोजन कितना है, हाइड्रोजन का है plus one is equal to zero. So two plus x is equal to zero, X की वैल्यू क्या आ गई है, माइनस टू आ गई है, एक्स की वैल्यू क्या आ गई है, माइनस टू आ गई है। तो सल्फर का कितना हो गया, सल्फर का हो गया यहाँ पे माइनस टू, सल्फर का कितना हो गया, सल्फर का हो गया यहाँ पे माइनस टू हो चुका है। क्लियर, ओके। अब देखो सल्फर का माइनस टू हो चुका है। अब अगर यहाँ पे प्लस फोर से ये सल्फर कितना गया, प्लस फोर से गया जीरो पे, प्लस फोर से गया जीरो पे, तो प्लस फोर से जीरो पे गया तो इसका क्या हुआ है, रिडक्शन हुआ है। S two S O two का क्या हुआ, रिडक्शन हुआ है। ये सल्फर है जो हमारा, ये गया ये, माइनस टू से कहाँ जीरो पे गया, तो माइनस टू से जीरो पे गया तो ये क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। अब ये मत सोचो कि सर प्रोडक्ट तो सिर्फ एक ही है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, उससे कोई बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ेगा। यहाँ पे ये प्लस फोर से जीरो गया, ये माइनस टू से जीरो गया है, ठीक है। तो उस केस में क्या होगा हमारा, जो ये है माइनस टू से जीरो गया, इसका मतलब क्या है कि ये क्या हो गया, बढ़ गया। अगर बढ़ गया तो इसका क्या हुआ है, ये इसका ऑक्सीडेशन हुआ है। अगर इसका इंक्रीज हो गया तो इसका क्या हुआ है, ऑक्सीडेशन हुआ है, ठीक है। अब अगर इसका रिडक्शन हुआ तो ये तो क्या होगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, और इसका अगर इसका ऑक्सीडेशन हुआ तो ये क्या होगा हमारा, रिड्यूसिंग एजेंट होगा। ये क्या होगा, रिड्यूसिंग एजेंट होगा। तो हमें क्या बताना है कि इनमें से कौन सा हमारा रिड्यूसिंग एजेंट है। तो एच टू एस पूरा की पूरी बात करेंगे, सल्फर की बात नहीं करेंगे, पूरा की बात। तो एच टू एस क्या है हमारा, रिड्यूसिंग एजेंट है। तो ऑप्शन क्या आएगा, ऑप्शन आएगा बी। ऑप्शन क्या आएगा इसका, ऑप्शन नंबर बी आएगा यहाँ पे। क्लियर, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, A L plus H C L gives A L C L three plus H two. तो हमें बताना है कि इनमें से जो ऑप्शन गिवन है इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि एल्यूमिनियम प्लस एल्यूमिनियम के ऊपर कितना चार्ज है, जीरो। एल्यूमिनियम के ऊपर कितना चार्ज है, जीरो। हाइड्रोजन के ऊपर कितना है, प्लस वन है, और सी एल के ऊपर कितना है, सी एल के ऊपर है माइनस वन। एल्यूमिनियम के ऊपर जब यहाँ पे निकालोगे x minus three is equal to zero, क्योंकि हर एक क्लोरीन पे माइनस वन, तीन क्लोरीन तो minus three, x is equal to plus three. Aluminium पे कितना आ जाएगा, प्लस थ्री आ जाएगा, और एच टू पे कितना हो गया, जीरो हो गया, ठीक है, ओके। देखो एल्यूमिनियम जीरो से कहाँ चला गया, प्लस थ्री में चला गया, तो एल्यूमिनियम का क्या हो गया, ऑक्सीडेशन हो गया। हाइड्रोजन प्लस वन से कहाँ चला गया, जीरो में चला गया, तो प्लस वन से जीरो में गया तो डिक्रीज हो गया, डिक्रीज हुआ तो इसका क्या हुआ फिर, रिडक्शन हुआ है। अगर प्लस वन से जीरो में चला गया तो इसका क्या हुआ, रिडक्शन हुआ है। अगर इसका ऑक्सीडेशन हुआ तो ये क्या होगा, ये होगा हमारा रिड्यूसिंग एजेंट होगा। अगर इसका ऑक्सीडेशन हुआ तो ये क्या होगा, हमारा रिड्यूसिंग एजेंट होगा। और अगर इसका रिडक्शन हुआ तो ये क्या होगा, हमारा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा, ठीक है। तो एल्यूमिनियम तो है रिड्यूसिंग एजेंट, तो ए ऑप्शन तो करेक्ट इनकरेक्ट हो गया, एल्यूमिनियम is oxidising agent, ये बात गलत है। H C L is reducing agent, H C L तो क्या ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, तो ये बात भी गलत है। बोथ ए और बी, ए और बी जब दोनों ही बात गलत है तो बोथ भी क्या है, गलत है। तो आंसर क्या आएगा इसका, नन ऑफ द अबव। तो थर्ड जो ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन का जो आंसर आएगा वो क्या आएगा हमारा, वो आएगा डी, ऑप्शन नंबर डी आएगा यहाँ पे। क्लियर, ओके। नेक्स्ट बात करें कि आर रिड्यूसिंग एजेंट, एक रिड्यूसिंग एजेंट का काम क्या होता है, loss electron, gain electron, may gain और लॉस इलेक्ट्रॉन, नाइदर गेन और नाइदर लॉस इलेक्ट्रॉन। क्लियर। देखो एक रिड्यूसिंग एजेंट होता है, रिड्यूसिंग एजेंट का मतलब क्या होता है, रिड्यूसिंग एजेंट मैंने बताया था आपको रिड्यूसिंग एजेंट क्या होता है। रिड्यूसिंग एजेंट वो होगा जो दूसरों को तो क्या करेगा, दूसरों को करेगा वो रिड्यूस, दूसरों को क्या करेगा, रिडक्शन करेगा। और जो सेल्फ है खुद का क्या होगा उसका, खुद का होगा उसका ऑक्सीडेशन। और ऑक्सीडेशन क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है हमारा लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। ऑक्सीडेशन क्या होता है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन क्या करेगा ये, लूज करेगा, लॉस करेगा ये, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा इसका, लूजेज इलेक्ट्रॉन। क्लियर। तो ऑप्शन क्या आएगा, ऑप्शन हमारा ए क्या है, करेक्ट है। ऑप्शन ए क्या है, करेक्ट है यहाँ पे। क्लियर। तो फोर्थ का ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। कह रहे कि a metal ion M three positive lose loses three electrons, its oxidation number will be. देखो एक मेटल आयन है जिसके ऊपर ऑलरेडी क्या है, इसके ऊपर ऑलरेडी प्लस थ्री चार्ज है, इसके ऊपर ऑलरेडी क्या है, प्लस थ्री चार्ज है। अगर वो तीन इलेक्ट्रॉन को लूज कर दे, अगर वो तीन इलेक्ट्रॉन को क्या करे, लूज करे, तो उसके ऊपर चार्ज कितना आएगा, उसके ऊपर चार्ज आएगा प्लस सिक्स, उसके ऊपर चार्ज क्या आएगा, प्लस सिक्स आएगा। क्लियर। देखो हमें पता है कि जब हम इलेक्ट्रॉन को लूज करते हैं तो क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज आता है। देखो आप ऐसे भी देख सकते हो, ये लूज ऑफ इलेक्ट्रॉन किया है यहाँ पे, तो इसका क्या हुआ, ऑक्सीडेशन, और ऑक्सीडेशन से क्या होगा, इसका ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ेगा। वैसे भी आप देख सकते हो कि अगर किसी के पास इलेक्ट्रॉन आएंगे तो उसके पास नेगेटिव चार्ज आता है, अगर किसी के पास से इलेक्ट्रॉन जाते हैं तो उसके पास क्या आता है, पॉजिटिव चार्ज आता है। तो एम थ्री पॉजिटिव ने क्या कर दिए, तीन इलेक्ट्रॉन लूज कर दिए, तो उसके ऊपर चार्ज क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। पहले प्लस थ्री था तो प्लस तीन और लूज कर दिए, तीन तो ऑलरेडी कर चुका है लूज, ये तीन और कर दिए तो कितना हो जाएगा, प्लस सिक्स चार्ज हो जाएगा। ठीक है, तो आंसर क्या आएगा, आंसर आएगा हमारा बी। आंसर क्या आएगा हमारा, आंसर आएगा हमारा बी आंसर आएगा। Clear, okay. Next section given हमने carbon plus oxygen gives, gives carbon dioxide plus heat. कैसी रिएक्शन है, कॉम्बिनेशन है, बिल्कुल है कॉम्बिनेशन। ऑक्सीडेशन है ये, देखो कार्बन ने ऑक्सीजन को गेन कर लिया तो ऑक्सीडेशन हो गया यहाँ पे। यहाँ पे कार्बन का चार्ज कितना है, जीरो है, और वहाँ पे कार्बन का चार्ज कितना है, प्लस फोर है। यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे कितना है, प्लस फोर, तो कार्बन का क्या हो गया, ऑक्सीडेशन हो गया। ठीक है, तो ऑक्सीडेशन रिएक्शन भी है। एक्सोथर्मिक है, हीट निकल रही है तो क्या है, एक्सोथर्मिक भी है, तो आंसर क्या आएगा इसका, डी आएगा, that is all the all of the above. Six का क्या आएगा, सिक्स का डी आएगा हमारा ऑप्शन। क्लियर, ओके। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या गिवन है हमें, ऑप्शंस गिवन है, हमें बताना है ये क्या है। C L two plus two O H negative gives two O C L plus C L negative plus H two O. ठीक है, ये है। देखो यहाँ पे सी एल टू के ऊपर चार्ज कितना है, जीरो चार्ज है। सी एल टू के ऊपर चार्ज कितना है, जीरो चार्ज है यहाँ पे। देखो यहाँ पे, यहाँ पे C L two, C L के ऊपर सिर्फ एक ही सी एल है, तो सी एल के ऊपर नेगेटिव चार्ज, मतलब सी एल के ऊपर कितना चार्ज है, माइनस वन चार्ज है। यहाँ पे सी एल का निकाल लेते हैं, एक्स ऑक्सीजन के ऊपर कितना है, माइनस टू, और इज इक्वल टू क्या आएगा, माइनस वन आएगा। तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, माइनस वन प्लस टू, प्लस वन, एक्स की वैल्यू क्या आ गई है, प्लस वन आ गई है। क्लियर। तो इसका मतलब है कि इसमें क्लोरीन के ऊपर कितना चार्ज है, प्लस वन चार्ज है। देखो ये ध्यान रखना, ये क्लोरीन के ऊपर नेगेटिव है, ये ओवरऑल के ऊपर नेगेटिव है, ये ओवरऑल के ऊपर नेगेटिव है, तभी तो मैंने क्या किया, तभी तो मैंने इक्वल टू में पुट किया, ये ओवरऑल के ऊपर नेगेटिव है, तो इसके अंदर क्लोरीन के ऊपर पॉजिटिव है, क्योंकि क्लोरीन क्या है यहाँ पे कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ऑक्सीजन क्या ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो यहाँ पे क्लोरीन के ऊपर क्या है, नेगेटिव है, ठीक है। अब देखो सी एल जीरो से क्या जा रहा है, माइनस प्लस वन जा रहा है, और जीरो से ही कहाँ जा रहा है, माइनस वन में जा रहा है। जब जीरो से प्लस वन जाएगा तो क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है, जीरो से प्लस वन जाएगा तो ऑक्सीडेशन हो रहा है, और जीरो से जब माइनस वन जाएगा तो इसका क्या होगा, रिडक्शन होगा। तो खुद का ही उसका ऑक्सीडेशन हो रहा है और खुद का ही उसका क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। उसमें क्या हो रहा है, खुद का ही ऑक्सीडेशन हो रहा है और खुद का क्या क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। जब खुद का ही इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है और खुद का ही इसका क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी यही हुआ एंड रिड्यूसिंग एजेंट भी क्या हुआ, यही हुआ, क्योंकि खुद ही ऑक्सीडाइज हो रहा है और खुद ही क्या हो रही है, रिड्यूस हो रहा है। इनमें से एक क्लोरीन का ऑक्सीडेशन हो रहा है, एक क्लोरीन का क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। तो एक क्लोरीन रिड्यूसिंग एजेंट हुआ, एक क्लोरीन क्या हुआ, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हुआ। तो सी एल टू पूरा का पूरा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी है और रिड्यूसिंग एजेंट भी है। तो ऑप्शन आएगा इसके अंदर C L two is both oxidising agent and reducing agent. Option क्या आएगा, ऑप्शन आएगा डी। जो सी एल टू है वही ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा और वही क्या होगा हमारा रिड्यूसिंग एजेंट भी होगा वो। क्लियर। तो ऑप्शन आ जाएगा option, option number D. Clear, okay. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। क्वेश्चन नंबर एट के अंदर क्या गिवन हमें, Z N O plus C O gives Z N plus C O two. तो हमें बताना है कि कौन सा ऑप्शन इसमें करेक्ट है। देखो ऑप्शन क्या है हमारा, करेक्शन क्या है, Z N O plus C O gives Z N plus C O two. सबसे पहले क्या करते हैं, इसका चार्ज निकालते हैं। जेड एन ओ चार्ज कितना आएगा, जिंक के ऊपर प्लस टू, कार्बन के ऊपर भी प्लस टू, जिंक के ऊपर जीरो, कार्बन के ऊपर प्लस फोर, निकाल लेना आ जाएगा इससे, ठीक है। जिंक का चार्ज क्या हो गया, प्लस टू से जीरो हो गया, तो जिंक का चार्ज डिक्रीज हो गया, डिक्रीज हो गया तो जिंक का क्या हो गया यहाँ पे, रिडक्शन हो गया। कार्बन का चार्ज प्लस टू से प्लस फोर हो गया, कार्बन का चार्ज बढ़ गया तो कार्बन का क्या हो गया यहाँ पे, ऑक्सीडेशन हो गया। जिंक, जिंक का रिडक्शन हो गया और कार्बन का क्या हो गया यहाँ पे, ऑक्सीडेशन हो गया, ठीक है। तो Z N O is being oxidise, क्या जेड एन ओ ऑक्सीडाइज हुआ है? नहीं, जिंक ये क्या हुआ, रिड्यूस हुआ है, तो ये ऑप्शन गलत है। सी ओ इज बीइंग रिड्यूस, नहीं, सी ओ तो क्या हुआ है, ऑक्सीडाइज हुआ है, ये भी गलत है। सी ओ टू, सी ओ टू तो प्रोडक्ट साइड है तो उसकी तो हम बात ही नहीं करेंगे। Z N O is being reduce, Z N O is being reduce, बिल्कुल सही बात है, जो जेड एन ओ है उसका क्या हुआ है, रिडक्शन हुआ है, Z N O is being reduce. तो ऑप्शन क्या आएगा, ऑप्शन आएगा एट्थ का डी पार्ट आएगा। क्लियर, ओके। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या है, ये बोल रहे हैं कि identify the substance that are oxidised and the substance that are reduce in the following reaction.
ए रिएक्शन हमें गिवन है four N A plus O two gives N A two O. इसमें क्या किया हमने, सब पे चार्ज निकाल दिया, एन ए के ऊपर जीरो चार्ज है, ऑक्सीजन के ऊपर भी जीरो चार्ज है, यहाँ पे एन ए के ऊपर चार्ज कितना हो गया प्लस वन, और ऑक्सीजन पे चार्ज कितना हो गया माइनस वन चार्ज हो गया, ठीक है। तो सोडियम का तो क्या हुआ, ऑक्सीडेशन हुआ है, ऑक्सीजन का क्या हुआ यहाँ पे रिडक्शन हुआ है, सोडियम का ऑक्सीडेशन हुआ, ऑक्सीजन का क्या हुआ है रिडक्शन हुआ है। तो ऑक्सीडाइज कौन हुआ यहाँ पे, सोडियम हुआ है, और रिड्यूस कौन हुआ यहाँ पे, ओ टू हुआ है, क्योंकि ऑक्सीजन का क्या रिडक्शन हुआ है और सोडियम का क्या हुआ ऑक्सीडेशन हुआ है। तो oxidised N A reduce O two. Second question है C U O plus H two give C U plus H two O. C U O में कॉपर के ऊपर कितना चार्ज है, प्लस टू है, और यहाँ पे कितना चार्ज है जीरो। एच टू के ऊपर कितना चार्ज है, जीरो चार्ज है, और यहाँ पे एच टू के ऊपर कितना चार्ज है, प्लस वन चार्ज है। तो कॉपर का चार्ज क्या होगा, डिक्रीज हो गया, तो कॉपर का क्या होगा रिडक्शन। एच टू का चार्ज बढ़ गया तो एच टू क्या हो गया, ऑक्सीडेशन हो गया। तो ऑक्सीडाइज कौन हुआ, एच टू हुआ, रिड्यूस कौन हुआ, सी यू ओ हुआ है, ठीक है। तो इस तरह हमें बताना है कौन ऑक्सीडाइज हुआ और कौन रिड्यूस हुआ है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा M N O two plus four H C L gives M N C L two plus two H two O plus C L two. पहले हमने निकाले कि एम एन के ऊपर चार्ज कितना है, प्लस फोर है, सी एल के ऊपर चार्ज कितना माइनस वन है, एम एन के ऊपर चार्ज प्लस टू है, और सी एल के जो ऊपर चार्ज है, सी एल के ऊपर चार्ज कितना है वो जीरो चार्ज है यहाँ पे, ठीक है। एक और सी एल है, ये भी सी एल है, पर यहाँ पे सी एल के ऊपर चार्ज कितना माइनस वन है, इस पर भी माइनस वन, इस पर माइनस वन, तो यहाँ पे कुछ नहीं हुआ। जहाँ पे चेंज होता है सिर्फ हम उसी की बात करते हैं, ठीक है। तो सी एल माइनस वन से कहाँ चला गया, जीरो चला गया। देखो name the substance oxidise, oxidise कौन हुआ है, H C L. Name the name the oxidising agent. देखो अगर ये ऑक्सीडाइज हुआ है तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन होगा, एम एन ओ टू होगा, क्योंकि ये क्या हुआ है, रिड्यूस हुआ है। नेम द सब्सटेंस रिड्यूस, तो एम एन ओ टू क्या होगा, रिड्यूस होगा। Name the reducing agent, H C L क्या होगा हमारा, रिड्यूसिंग एजेंट होगा। क्यों, क्योंकि इसका खुद का क्या ऑक्सीडेशन हुआ, इसने एम एन ओ टू क्या करा दिया, रिडक्शन करा दिया। क्लियर। तो ये थे हमारे।